नमस्कार दोस्तों आज हम बनाने वाले हैं बिलकुल एक दम कुरकुरी दिलकी पापड़ी और यह बहुत ही क्रिस्पी बनकर तयार होगी खाने में बहुत ही लाजवाब लगेगी तो फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो में एंड तक बने रहें इसमें सार तृकी इसे बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले तो हम तिल की पापड़ी पनाने के लिए तिल को साइट करने के लिए पहले से desires टैयारी को करके रख लेते है कि आपके पास रोटी पनाने वाला पटा बेलन होगा तो इसको अच्छे से ग्रीस करने से वोता यह है कि इसमें पापड़ी हमारी जिपकेगी नहीं तो इसको हमने सुद्ध देसीगी से ग्रीस करके रख लिया है तो चलिए हम पापड़ी बनाने सुरू करते हैं पापड़ी बनाने के लिए एक कप तिल लिया है तिल अच्छी फ्रेश लें ताकि इसमें कोई भी कंकर वगएरा नहीं क्यो कड़वा पन लगने लगेगा खाने में तो इसको मिनिममम पास से दस मिनिट ही रोष्ट करें मीडियम टू स्लो फ्रेम पे यह हलका इसमें जब तक कि इसमें हलका गोल्डन कलर ना आ जाए हलका सा गोल्डन कलर आ जाए और यह थोड़ी जब रोश्ट हो आती है न तो यह देख सकते हैं फ्रेंट्स कि यह दिली हलकी गोल्डन ब्राउन कलर की हो गई है यह हलका साम इसको रोष्ट कर लेते हैं तो हमारी तिल की जो पापड़ी बनती है बहुत अच्छी पिस्पी बनती है यह तिल के दाने है यह थोड़ी फूले फूले नजर आने लगे हैं तो ह तो हम तिल को निकाल लिये हैं और उसी कढ़ाई पे एक कप चीनी ले लिया है जितनी चीनी उतना ही तिली दौनों की बराबर क्वांटिटी रखेंगे इस चासिनी को जब आप बनाए तो इसको बनाने के लिए थोड़ा सा पेसेंस रखें धीरे धीरे देखेंगे तो इसको मीडियम टु स्लो ही रखें क्योंकि यदि तेज पर करते हैं तो नीचे से चासिनी जलती जाती है और फिर वह अजीब सी इसमें इसमेल आजाएगी चीनी में इसलिए इसको हम कंटियूनी चलाती जाते हैं गैस का फ्लेम हिस्ता में हम पर ही रखते हैं धीरे-धी इसको बनाकर जरूर ट्राय करें बहुत ही जल्दी बन जाती है मिनिमम दस मिनिट लगता है दो इंग्रीडियन्स यह असानी से बनकर त्यार हो जाती है देखेंगे आप धीरे-धीरे कि यह मैल्ट होती जा रही है इसको अच्छे से मैल्ट हो जाने देना है इसको इतना यह हमने तेली को रोश्ट करके पहले सी रखा था तो तिल को हम इसमे जल्दी से इसमे ट्रांसफर कर देते हैं टाइम लगाएं के अर गैस का फ्रैम हम ड़ी जल्दी बच करते हैं इस प्रोसेस को जल्दी जल्दी करना है फ्रेंस और इसमें हम अच्छा सस्वात देने के यह शोदे देशी घी अट कर दिया हैं घी डालने से होता है कि अच्छी शाइन करती है हमारी तिल की पापडी जब बनकर तियार होगी और यह पहले से हमने इसको ग्रीस करके रखा था ताकि इसमें पापडी जमे तुरंत इसको हमने ट्रांसफर किया हाथों से थोड़ा सा इ बेलना है ताकि अच्छा इकपल शेप में आ जाए इसको जितने ही स्पीट से आप बेलेंगे न तो इतनी ही पतली बनेगी लेकिन हाँ पर मैंने थोड़ा सा मौता बनाया है तो फ्रेंट से इस प्रोसेस को अब जल्दी करें यह थोड़ा सा थिक बनाकर रखा हुआ है और तुरंत इसमें निशान बना दिया है चाकू वगरा की हल्प से आप चाकू में ग्रीस कर लें घी वगरा से उसके बाद करें यह 10 सेकंड में ही अच्छी से सेट हो जाती है और इसे ऐसे चाकू से इसको निकालेंगे न तो यह तुरंत निकल कर तियार हो जाएगी तो फ्रे की जगा गुर्का भी यूज कर सकते हैं आप इसे जरूर ट्राय करें इस दिल की पापड़ी को तिल है जो हमारे थैल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है और कैल्सियम से भरपूर होता है तो फ्रेंड्स आप इसे बना कर बढ़िया से इंज्वाए करें तो फ्रेंड्स टेक केर बाई बाई